हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please do not forget to subscribe, like and share button. Okay, and also you have to press the bell icon to get the latest update. So firstly आज हमारा क्वेश्चन है कि why phenols are acidic in the nature and mostly this question is asked. So पहले Phenol acidic क्यों होते हैं? क्योंकि उनके पास एसिड की प्रॉपर्टी होती है। अगर एसिड की प्रॉपर्टी होगी तभी तो वो acidic होंगे। तो एसिड की क्या प्रॉपर्टी होती है हमें पता है। एसिड की प्रॉपर्टी क्या होती है कि एसिड वो सब्सटेंस होते हैं जो प्रोटॉन डोनर होते हैं, प्रोटॉन को डोनेट करते हों। अब रही बात स्ट्रॉन्ग एसिड कौन होते हैं? स्ट्रॉन्ग एसिड वो एसिड होते हैं जो ईजिली डोनेट करते हैं प्रोटॉन को। यहाँ क्या हम कह रहे थे, प्रोटॉन को डोनेट करते हैं, बट स्ट्रॉन्ग एसिड जो ईजिली डोनेट कर दें। अब मेनली जो acidity जो होती है वो डिपेंड करती है स्टेबिलिटी पर। अब स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ अपने दिमाग में क्लियर कर लें, अगर कोई पर्टिकुलरली कंपाउंड हमारा आयनिक फॉर्म में है, ठीक है, मतलब मान लो ये एटम है, इस एटम के ऊपर निगेटिव चार्ज लगा हुआ है, आयनिक है यहाँ पर, तो वो हमारा अनस्टेबल होगा, ठीक है, और अनस्टेबल होगा तो acidic नहीं होगा या फिर कम acidic होगा। और acidity जो होती है मेनली डिपेंड करती है स्टेबिलिटी, मतलब आयनिक नहीं होगा या उसके ऊपर कम चार्ज होगा, ठीक है, अगर उसके ऊपर कम चार्ज होगा इसका मतलब वो स्टेबल होगा। अब बात करते हैं Phenol की। हमने यहाँ पे लिखा है, हमने कंपैरिजन किया है Phenol का अल्कोहल से। तो आप पहले देखेंगे ये है Phenol. ये Phenol को जब हम वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये Phenol जो होता है ईजिली प्रोटॉन को डोनेट कर देता है। यहाँ पर हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मेशन हो जाता है और ये हमें फिनॉक्साइड आयन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक। अब हम बात करते हैं अल्कोहल की, क्योंकि Phenol था इसलिए फिनॉक्साइड आयन। अल्कोहल है, अब कौन सा अल्कोहल है हमें ये नहीं पता, इसलिए हमने यहाँ पर आर लिखा हुआ है, आर ओ एच। ये आर ओ एच जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो ये भी प्रोटॉन को डोनेट कर देता है, हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मेशन कर देता है, और इस साइड आर ओ माइनस ये अलग हो जाता है। ये आर ओ माइनस हम इसको क्या टर्म देंगे, एल्कोक्साइड आयन। ये क्या था, फिनॉक्साइड आयन, Phenol से फिनॉक्साइड और ये अल्कोहल से अल्कोक्साइड। अगर हम यहाँ मेथॉल, अगर हम यहाँ पे मेथिल ग्रुप लिख देंगे तो ये हमारा मेथॉक्साइड आयन, ठीक है। अब बात करते हैं, हम कंपैरिजन बात करते हैं अल्कोहल का Phenol से, कि हमारा अल्कोहल और Phenol दोनों ही acidic होते हैं, पर कौन सा सबसे ज़्यादा acidic होता है। जाहिर सी बात है यहाँ पे हमारा Phenol ज़्यादा acidic होगा in comparison to the alcohol. Why? Now just see the particular reason. ये हमारा Phenol है, इसने अपने प्रोटॉन को डोनेट कर दिया, क्या बचा यहाँ पे, फिनॉक्साइड। देख क्या है हमारा एनायन है, क्योंकि यहाँ पर निगेटिव चार्ज लगा हुआ है।
रिजोनेंस आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे रिजोनेंस स्ट्रक्चर बने हुए हैं। एक हम, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड करके रखा है रिजोनेंस के लिए, आप वहाँ से देख सकते हैं कि रिजोनेंस कैसे करते हैं, तो आपको वहाँ से आइडिया मिल जाएगा। बट यहाँ मैं उसको एक्सप्लेन करने के बजाय यहाँ मैं आपको ये बता रही हूँ, यहाँ अब जब ये देखेंगे रिजोनेंस Phenol का, वहाँ पे आप देख रहे हैं ये निगेटिव चार्ज माइग्रेट कर रहा है, कहाँ पर, रिंग में। आप ये देखिए निगेटिव चार्ज माइग्रेट किया, डबल बॉन्ड आया, फिर यहाँ से बॉन्ड उस साइड मूव करेगा, यहाँ पे निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन के साथ। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं यहाँ पे जो निगेटिव चार्ज है पूरी रिंग भर में माइग्रेट करता रहेगा। जब ये पूरे रिंग में माइग्रेट कर रहा है, घूम रहा है, तो यहाँ पे ऑक्सीजन के पास क्या है, ऑक्सीजन के पास यहाँ पर निगेटिव चार्ज नहीं है ना, यहाँ पर निगेटिव चार्ज है, यहाँ पर उसके पास निगेटिव चार्ज नहीं है। निगेटिव चार्ज नहीं है तो हम कह सकते हैं इसका मतलब ये स्टेबल हो सकता है, क्योंकि निगेटिव चार्ज यहाँ पर कम है, ऑक्सीजन के पास कम चांसेस हैं यहाँ पे ऑक्सीजन के पास निगेटिव के निगेटिव चार्ज के, इसका हम कह, कह सकते हैं हमारा कंपाउंड स्टेबल है। स्टेबल है इसका मतलब acidic है। इसका मतलब हम यहाँ ये एक लिख सकते हैं कंक्लूजन, क्योंकि Phenol में रेजोनेंस पॉसिबल है और रेजोनेंस के जरिए हमने ये देख लिया कि ऑक्सीजन एटम पर जो निगेटिव चार्ज था बहुत कम अवेलेबल था, बहुत ही लेस अवेलेबल था। लेस अवेलेबल था इसका मतलब जो हमारा कंपाउंड है वो स्टेबल हुआ, और स्टेबल हुआ इसका मतलब वो हमारा कंपाउंड acidic हुआ। ठीक है, acidity is directly proportional to stability. Now come back to alcohol. दिए अल्कोहल में ईजिली हाइड्रोजन अलग हुआ, इसने बना दिया अल्कोक्साइड आयन। अब हमें पता है ये एलिफैटिक है, इसका मतलब इसमें तो रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है, रेजोनेंस इसमें पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब निगेटिव चार्ज क्या हो गया यहाँ पे बना, यहाँ पर ये निगेटिव चार्ज ऑक्सीजन एटम पर बना रहेगा, बना रहेगा, इसका मतलब इसको घूमने की तो कोई चांस है, है ही नहीं, ये वहीं रहेगा अपने कमरे में, है ना। निगेटिव चार्ज यहाँ पर बना रहेगा, निगेटिव चार्ज बना रहेगा, इसका मतलब ये कंपाउंड आयनिक बना रहेगा, और आयनिक बना रहेगा इसका मतलब हमारा कंपाउंड क्या होगा, लेस स्टेबलाइज होगा, लेस स्टेबलाइज होगा इसका मतलब acidic भी कम होगा। तो हमारा अब तुम लोगों ने देख लिया कौन सा कंपाउंड सबसे हमारा सबसे ज़्यादा acidic है, Phenol की alcohol, phenol. Phenol is more acidic in comparison to the alcohol. Hopefully कि तुम लोगों, कि आप सबने ये कॉन्सेप्ट समझ लिया होगा। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा, समझ में आया, so please do not forget to subscribe the button, like and share. Thank you so much and have a good day.